बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मॉड्यूल 122 डिस्कस करेंगे। मॉड्यूल 122 है अबाउट प्रोग्राम पैरेललिज्म, जिसमें हमने प्रीवियसली प्रोसेसेस को भी डिस्कस किया है और थ्रेड्स को भी डिस्कस किया है। दोनों जो हैं मल्टीपल फ्लोज ऑफ एग्जीक्यूशन जनरेट करने के मुख्तलिफ तरीके हैं और हमने देखा है कि थ्रेडिंग जो है दैट इज़ मोर ऑप्टिमल। और विंडोज़ जो है ना सिर्फ मल्टी प्रोसेसिंग है, मल्टी थ्रेडिंग है, बल्कि ये मल्टी प्रोसेसर भी है। इसके अंदर मल्टीपल प्रोसेसर्स जो हैं उनको भी हैंडल कर सकती है। अगर आपके पास ऐसा कंप्यूटर है जिसके अंदर मल्टीपल प्रोसेसर्स हैं तो उस केस के अंदर आपको ऐसी प्रोग्रामिंग लर्न करने की ज़रूरत है जिससे कि आप उन मल्टीपल प्रोसेसर्स का जो पोटेंशियल है उसको यूज़ कर सकें, क्योंकि आने वाले वक्त के अंदर इस तरह की प्रोग्रामिंग की बहुत ज़रूरत पड़ेगी। जो प्रोसेसर्स हैं उनकी जो स्पीड है वो वहाँ पे बॉटलनेक आ गई हुई है। एक सर्टन क्लॉक स्पीड है, उस सर्टन क्लॉक स्पीड से हायर स्पीड के अब प्रोसेसर्स नहीं आ रहे। अब यही हो रहा है कि प्रोसेसर जो हैं या तो उसके अंदर दो कोर हैं या चार कोर हैं या आठ कोर हैं, और इसी तरह से जो है प्रोसेसर की जो परफॉर्मेंस है उसको मज़ीद इन्हेंस किया जा रहा है। तो उस मल्टी प्रोसेसिंग जो पोटेंशियल है उसको यूज़ करने के लिए आपकी स्किल्स भी उसी लिहाज से होनी चाहिए। आपकी अंडरस्टैंडिंग और प्रोग्रामेबिलिटी, यानी कि आप उसको जो एक मल्टी टास्किंग या मल्टी प्रोसेसिंग या मल्टी प्रोसेसर जो एनवायरनमेंट है उसके अकॉर्डिंगली आप ऑप्टिमल प्रोग्राम्स बनाने की आपके अंदर कैपेबिलिटी होनी चाहिए। प्रीवियसली हमने कई तरीक़ों से मल्टीटास्किंग या मल्टी प्रोसेसिंग की जो कैपेबिलिटी है उसको अनलीश करने की कोशिश की है, उसको यूज़ करने की कोशिश की है, मल्टीपल थ्रेड्स भी क्रिएट किए हैं, मल्टीपल प्रोसेसेस भी क्रिएट किए हैं। तो ये सारा कुछ जो है कुछ सर्टन कॉन्सेप्ट्स के ऊपर बेस करता है। वो कॉन्सेप्ट्स क्या हैं कि एक तो हमने देखा था कि आपका जो टास्क होता है, मेजर टास्क होता है, उसको आप सब टास्क के अंदर डिवाइड कर देते हैं और कई सारे वर्कर प्रोसेसेस या वर्कर थ्रेड्स रन करने शुरू कर देते हैं और उन वर्कर थ्रेड्स के बीच में उस सब टास्क को जो है डिवाइड कर देते हैं, उन उनके बीच में आप डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं और वो वर्कर थ्रेड्स जो हैं वो अपना अपना जो स्पेसिफिक टास्क है जो भी आपने उनको बताया वो परफॉर्म कर रहे हैं। और फिर आपके पास एक मास्टर टास्क है, जब वो सारे वर्कर थ्रेड अपना टास्क कंप्लीट कर लेते हैं तो मास्टर टास्क जो है वो उन सब टास्क को इकट्ठा करके उनसे जो डेटा आया है, उससे जो इन्फॉर्मेशन आई है उसको मर्ज करके उसको प्रोसेस करता है।
जब ये सब टास्क रन हो रहे हैं आम तौर पे, तो ये सब टास्क के बीच में जो डेटा है जो वो यूज़ कर रहे हैं वो डिसजॉइंट है, जिसकी वजह से उनके बीच में किसी किस्म की म्यूचुअल एक्सक्लूजन या सिंक्रोनाइजेशन की ज़रूरत नहीं होगी। लेकिन हाँ, जब ये अपनी एग्जीक्यूशन कंप्लीट कर लेते हैं तब सिंक्रोनाइज करने की ज़रूरत है, हमें एक एक सिंगल पॉइंट पे पहुंचने की ज़रूरत होगी जब हमें पता लगेगा कि जब सारे टास्क जो हैं उन्होंने अपना ऑपरेशन कंप्लीट कर लिया, और ऑपरेशन कंप्लीट कर लिया तो उनके जो रिजल्ट्स हैं उनको हम वापस फिर से कंबाइन कर सकें। तो आइडियली क्या होता है कि एक वर्कर जो है उसको एक सब टास्क असाइन कर दिया जाता है, वो एक अलग से एक थ्रेड है, और आइडियली वो थ्रेड जो है एक अलग प्रोसेसर पे रन होगी। अब हर थ्रेड जो है वो अगर डिफरेंट प्रोसेसर पर रन होगी, that will be the most optimal situation. हमें आम तौर पे एज अ प्रोग्रामर इस चीज़ की बॉदर करने की ज़रूरत नहीं होती कि हमने जो थ्रेड क्रिएट किया इसको प्रोसेसर मिलेगा या नहीं मिलेगा, या ये किस प्रोसेसर पे जाके रन होगा। ये सारी स्केजुलिंग जो है ये विंडोज़ कर लेती है, विंडोज़ मैनेज कर लेती है। अगर मल्टीपल थ्रेड्स आप रन करते हैं और वो देखता है, विंडोज़ देखती है कि जी कोई प्रोसेसर अवेलेबल है, तो जिस आप थ्रेड को रन करना चाह रहे हैं उस थ्रेड को उठा के उस वो दूसरे प्रोसेसर में रन कर लेगा। वो प्रोसेसर बिजी हो जाता है, और अगर कोई और प्रोसेसर अवेलेबल है और आपने एक नई और कोई थ्रेड क्रिएट किया तो उस थ्रेड को उठा के उस प्रोसेसर के ऊपर ले जाएगा। और इस चीज़ को आप जो है प्रोग्राम भी कर सकते हैं, कुछ हद तक इसको कंट्रोल भी कर सकते हैं। लेकिन आप जिस तरह से भी अपने प्रोग्राम को पैरेललाइज करते हैं, पैरेललिज्म उसके अंदर डालते हैं थ्रेडिंग के थ्रू, प्रोसेसेस के थ्रू, उससे जो आउटपुट ऑफ द प्रोग्राम है वो डिस्टर्ब नहीं होती। इन द एंड जो एक्चुअल रिजल्ट आपके प्रोसेस ने देना वो वही का वही रहेगा, that should remain unchanged. अगर वो किसी वजह से चेंज हो जाता है तो फिर आपकी प्रोग्राम के अंदर कोई गड़बड़ है, कोई ख़राबी है जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है। तो जब जो भी प्रोग्रामिंग टेक्निक्स हैं वो आपको यही बताती हैं कि आपने उसको इस तरीके से प्रोग्राम करना है कि जो एक्चुअल रिज़ल्ट हैं वो एक्यूरेट हो। हमें रिज़ल्ट फास्टर नहीं चाहिए, हम एक्यूरेसी को किसी चीज़ के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते, हमें हर सूरत में रिज़ल्ट एक्यूरेट चाहिए, और एक्यूरेट होने के साथ साथ फास्टर हो, ये एक एडेड कह लें कि एडवांटेज है। तो रिज़ल्ट हमारे पास वही होना चाहिए, जिस तरह से भी आप उसके अंदर पैरेललिज्म का इस्तेमाल करें, रिज़ल्ट हमारे पास हर सूरत में सेम आना चाहिए। तो अगर आपने एक सीरियलाइज़ करके प्रोग्राम लिखा, जो उसका रिज़ल्ट आएगा वही पैरेललिज्म यूज़ करके जो प्रोग्राम का रिज़ल्ट आएगा वही आना चाहिए।
तो पैरेललिज्म ऐसा नहीं है कि जी आप बस नंबर ऑफ़ प्रोसेसेस बढ़ाते जाएं और नंबर ऑफ़ थ्रेड्स बढ़ाते जाएं और स्पीड इंक्रीज़ होती जाएगी। नहीं, एक पॉइंट पे इसका कोई थ्रेशोल्ड आता है, आ, एक सर्टन पॉइंट के बियॉन्ड अगर आप प्रोसेसेस को इंक्रीज़ करते हैं तो उसका कोई ख़ास इफेक्ट नहीं होता, बल्कि ये भी हो सकता है कि परफॉर्मेंस डिग्रेड हो जाए। वजह उसकी क्या होती है? वजह उसकी ये होती है कि कुछ इंटरडिपेंडेंसीज होती हैं, कुछ ऑपरेशन ऐसे हैं कि एक ऑपरेशन के बाद आपने कोई दूसरा ऑपरेशन परफॉर्म करना है, जब तक वो पहला ऑपरेशन कंप्लीट नहीं होगा आप दूसरा ऑपरेशन स्टार्ट नहीं कर सकते हैं। तो ये एक तरह की डिपेंडेंसीज हैं। इस तरह कई मुख्तलिफ़ किस्म की डिपेंडेंसीज, मुख्तलिफ़ किस्म के ओवरहेड्स हमें फ़ेस करने पड़ते हैं, जिसका जिसकी वजह से ऐसा नहीं है कि बस नंबर ऑफ़ प्रोसेसर इंक्रीज़ करते जाएं और परफॉर्मेंस इंक्रीज़ होती जाएगी। लेकिन एक ख़ास हद तक, एक ख़ास रेंज तक अगर आप नंबर ऑफ़ प्रोसेसर इंक्रीज़ करते हैं, पैरेललिज्म डालते हैं, तो हम जो है परफॉर्मेंस जो है उसको सर्टनली अप्रिशिएट कर सकते हैं, उसको इम्प्रूव कर सकते हैं।